नमस्कार आप सभी का BHU Study Capital हमारे स्टेट चैनल पर एक बार फिर से हर दिख स्वागत है दोस्तों BHU Counseling 2020 को लेकर के लागातार आप सभी की queries कमेंट बॉक्स में आ रही है आपके result आने के बाद आप सभी की queries है किस तर कॉलेटर कब तक आ जाएगा counseling का process क्या होगा, हमारी counseling कौन कराएगा ऐसी बहुत सारी queries कमेंट बॉक्स में आ रही है तो आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको BHU admission update देने वाला हूँ ये 2021 की जो counseling होने वाली है उसके भी सेह में कि आपकी counseling कौन कराएगा, call later कब तक आ जाएगा, counseling date क्या होगी और क्या होगा counseling process इन चारों point पर मैं detail में बात करने वाला हूँ, इसलिए इस वीडियो को ध्यान से देखेगा, मेरी बातों को ध्यान से सुनिएगा क्योंकि इस वीडियो के सुरू में ही मैं आपको बता दे रहा हूँ, वीडियो को पूरा देख लिजेगा, आपके मन में जो भी confusion है, वो सारी confusion दूर हो जाएगी इसलिए पूरा complete वीडियो देखेंगे, उसके बाद आपको कहीं पर वी information लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी जरूर प्रेस कीजेगा, सबसे पहले हम बात करते हैं अपने पहले point पर, हमारा पहला point क्या है, कि कौन कराएगा counselling, बच्चों में लगतार डर बना हुआ है, एक प्रकार से क्योंकि NTA ने जो paper कराए था, उसके वजह से जो बच्चों में खुसी है वो नहीं है, क्योंकि paper जैसा बच्चे चाहते थे, वो ऐसा नहीं था, इसलिए बच्चे लगतार confused है कहीं ऐसा नहीं हो कि NTA counselling कराए तो counselling में भी हमारे समझते आया जाएगी, तो ऐसा नहीं है, आपका counselling NTA नहीं कराएगी, ठीक है, आपका counselling NTA नहीं कराने वाली है, जो agency पहले BHU का counselling कराती TCS, उसी के द्वारा आपके counselling process को complete कराए जाएगा, उसी के portal पर आपका counselling process complete कराए जाएगा, यानि NTA आपका counselling नहीं कराएगी, यह आपको clear है, दूसरी आपकी query है कि sir call letter कब तक आ जाएगा, call letter को ले करके क्या update है, तो जैसा कि मैंने बताया कि NTA आपकी counselling नहीं कराएग वो issue होना शुरू हो जाएगा, ठीक है, यानि December के पहले week में आपका call letter जो जारी होना है, वो शुरू हो जाएगा, लेकिन एक चीज और ध्यान रखिएगा, इन दोनों point पर मैं आगे बढ़ू उससे पहले, कि जो आपका call letter जारी होता है, वो ऐसा नहीं कि एकी दिन में सब से 5 December तक भी समय लग जाए, या फिर उससे आगे भी अगर जैसे ही आपका cutoff धीरे धीरे जारी करेंगे वो, उस हिसाब से call letter जारी करते हैं, तो कोई घबराएगा नहीं, जैसे कि result सभी का एक दिन आया था, लेकिन call letter सभी का एक दिन जारी नहीं होता है, इसलिए कोई भी आपको, कर मान सकते हैं कि आपके कांस लिंग जो प्रकिरिया है वो शुरू हो जाएगी. ठीक है second week of December में आपकी counseling सुरू होना तैं है शुरुवाती rank के जो बच्चे हैं उनकी counseling second week of December में सुरू हो जाएगी और इसी प्रकार अलग-अलग date पर आपकी counseling होने वाली है उसके बाद आपकी जो महत्पुड query ये का रही है कि sir counseling का process क्या होगा counseling का process क्या होगा क्या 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 हमको document देना होगा क्या क्या हमें process follow करना होगा online process follow करना होगा क्या offline process follow करना होगा तो मैं आपको पता दूँ कि आपका जो call letter है वो तो online आता है लेकिन उसके बाद आपका जब counseling होती है तो उसमें आपको online और offline दोनों options दिये जाएंगे, यानि कुछ courses के लिए आपके सिर्फ online options मिलेंगे, कुछ courses के लिए offline और online दोनों options मिलने वाले हैं, ऐसा ब यह चुकी तरफ से update है, लेकिन अभी इस पर clear notification नहीं आया है कि किसकी counseling online कराई जाएगी, किसकी counseling offline कराई जाएगी, लेकिन जो स counseling का वो सभी का online ही रहेगा, कि call letter आपका online आएगा, उसके बाद उसमें आपके preference entry और यह सारी चीज़े online आपको भरनी होती है, उसके बाद जिन courses के लिए offline बुलाए जाएगा, उनको offline आना होगा, जिन courses के लिए online कहा जाएगा, उनको online counseling करानी होगी, इसके साथ साथ और भी आपके counseling में क्या-क्या process अपनाने होंगे, कैसे call letter आएगा, कैसे preference entry भरना है, क्या-क्या documents लगेंगे, इन सारी चीजों पर ब्याच्विश्टरी Capital हमारे इस channel के द्वारा, जो अगले वीडियो जाने वाले हैं, उसके माध्यम से आपको महत्पुर जानकारियां मिलने वाली ह कि counseling का पूरा process आपको क्या अपनाना है, इसके लिए आपको करना क्या होगा, चैनल के साथ बने रहिएगा, यह आप चैनल के साथ बने रहेंगे, आपके counseling में, आपके admission में, आपको कोई भी समस्या नहीं आने वाली है, यह मेरा वादा है, और यह guarantee है, इसलिए चैनल को subscribe करि comment box में लिखेगा, हमारे next videos आपके comment, जैसे आपके comment आएंगे, उसी प्रकार से हमारे videos आगे आते रहेंगे, फिलहाल इस video कहीं पर समात करूँगा, वीडियो को अधिक सधिक like करें, और अपने दोस्तों तक अधिक सधिक share करें, अपने status पर अपने groups में share कर दीजे, ताकि य जाएगा, और counseling की date क्या होगी, मैंने ये सारी चीज़ें आपको detail में बता दी है, हमारे अगले videos आपके counseling के process के रूप में documents क्या होने वाले है, counseling का process क्या होने वाला है, इस पर आने वाला है, इसलिए channel के साथ बने रहिएगा, subscribe करिएगा, bell icon प्रस करिएगा, बहुत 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 बहुत